दोस्तों, लूट और डकैती एक गंभीर अपराध है, ऐसा हमारा कानून कहता है और हमारी भारतीय दंड संहिता में भी डकैती को गंभीर अपराध की लिस्ट में डाला गया है और कड़ी सजा के प्रावधान किए गए हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि कोई घटना कब डकैती बन जाती है कानून की नजर में। दोस्तों, हमारी भारतीय दंड संहिता की एक खास बात है कि इसमें सारे अपराधों की डेफिनेशन दी गई है और बताया गया है कि कब कोई अपराध लूट होगा, कब उसको डकैती माना जाएगा और अगर ऐसा अपराध करते समय अगर किसी को गंभीर चोट पहुंचाई गई है तो उस situtation में पुलिस कैसे कार्रवाई करेगी, क्या सजा के प्रावधान होंगे। फिलहाल आज की इस वीडियो में हम फोकस करेंगे डकैती पर और जानेंगे कि कब कोई घटना डकैती में बदल जाती है और इसके लिए किस कानून के तहत कितनी सजा का प्रावधान किया गया है। दोस्तों, जब पांच या पांच से अधिक लोगों का ग्रुप एक साथ मिलकर लूटपाट की घटना को अंजाम देता है तो वो अपराध डकैती में शामिल हो जाता है। डकैती को इंडियन पिनल कोड के सेक्शन 391 में डिफाइन किया गया है और कहा गया है कि जब पांच या पांच से अधिक व्यक्ति संयुक्त रूप से डकैती करते हैं या डकैती करने का प्रयास करते हैं तो उन्हें डकैती में शामिल कहा जाता है। इसमें वो मामले भी शामिल हैं जहां कुछ व्यक्ति ऐसे किसी आयोग या ऐसे किसी ग्रुप या ऐसे किसी प्रयास में सहायता कर रहे हों और इसमें शामिल लोगों की कुल संख्या पांच या पांच से अधिक हो। IPC का सेक्शन 391 डकैती को परिभाषित करता है और सेक्शन तीन सौ बानवे डकैती में सजा का प्रावधान करता है, जिसमें डकैती करने वाले किसी भी व्यक्ति को 10 साल तक के कठोर कारावास का सामना करना पड़ सकता है और जुर्माना भी भरना पड़ सकता है। और अगर डकैती सूर्यास्त और सूर्योदय के बीच किसी राजमार्ग पर होती है तो कारावास की अधिकतम अवधि 14 वर्ष तक बढ़ाई जा सकती है। इसके अलावा सेक्शन तीन सौ तिरानवे डकैती करने का प्रयास करने पर भी सजा का प्रावधान करता है, जिसमें डकैती करने का प्रयास करने पर सात साल तक के कठोर कारावास की सजा का प्रावधान किया गया है और इसमें जुर्माना भी शामिल हो सकता है। सेक्शन तीन सौ चौरानवे और पचानवे डकैती करते समय अपनी इच्छा से जानबूझकर किसी को चोट पहुंचाने पर सजा का प्रावधान करता है। यानी अगर कोई व्यक्ति डकैती करते समय या डकैती करने का प्रयास करते समय किसी को चोट पहुंचाता है तो उस व्यक्ति को या ऐसी डकैती में शामिल किसी भी उसके साथी को आजीवन कारावास या फिर 10 साल तक की कठोर कारावास और जुर्माने का सामना करना पड़ सकता है। सेक्शन तीन सौ छियानवे किसी की हत्या के साथ डकैती करने पर सजा का प्रावधान करता है। अगर डकैती करने वाले पांच या पांच से अधिक लोगों के समूह में से कोई भी व्यक्ति डकैती के दौरान किसी की हत्या कर देता है तो इसमें शामिल सभी व्यक्तियों को मौत की सजा या आजीवन कारावास या फिर 10 साल तक के कठोर कारावास की सजा का सामना करना पड़ सकता है, वो भी जुर्माने के साथ। इन चारों में से किस प्रकार की सजा दी जाएगी ये कोर्ट के विवेक पर निर्भर करता है। इसके अलावा अगर मौत या गंभीर चोट पहुंचाने के प्रयास के साथ डकैती को अंजाम दिया जाता है तो सेक्शन तीन सौ के तहत दंड दिए जाने का प्रावधान है। अगर कोई अपराधी डकैती के दौरान किसी घातक हथियार का प्रयोग करता है या गंभीर चोट पहुंचाता है तो सजा कम से कम सात साल की कैद होगी। सेक्शन तीन सौ अट्ठानवे के तहत घातक हथियार से लैस होने पर डकैती या डकैती करने का प्रयास करने पर भी कम से कम सात साल की कैद की सजा का प्रावधान किया गया है। सेक्शन 399 के तहत डकैती करने की तैयारी करना भी अपराध है और डकैती करने की तैयारी करने वाले किसी भी व्यक्ति को 10 साल तक के कठोर कारावास और जुर्माने का सामना करना पड़ सकता है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि किसी चोर या डकैतों के गिरोह से संबंध रखना भी अपराध की श्रेणी में आता है। सेक्शन चार सौ फोर डबल जीरो के तहत डकैतों के गिरोह से संबंध होने पर सजा का प्रावधान किया गया है। ऐसे में डकैतों के गिरोह से संबंध किसी भी व्यक्ति के लिए आजीवन कारावास या 10 साल तक के कठोर कारावास और जुर्माने का प्रावधान करवा सकता है। इसके अलावा सेक्शन 401 के तहत चोरों के गिरोह से संबंध रखना भी अपराध है और सजा का प्रावधान भी है। जो लोग आदतन चोरी या डकैती से जुड़े लोगों के गिरोह से संबंधित हैं लेकिन वो खुद ठगी या डकैती नहीं करते हैं तो ऐसे लोगों को सात साल तक के कठोर कारावास और जुर्माने का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, सेक्शन 402 के तहत डकैती करने के उद्देश्य से इकट्ठा होने वाले पांच या पांच से अधिक व्यक्तियों में से कोई भी व्यक्ति सात साल तक के कठोर कारावास और जुर्माने से दंडित किया जा सकता है। रेफरेंस के तौर पर एक केस है राम शंकर सिंह बनाम उत्तर प्रदेश राज्य 1955। इस मामले में छह लोगों पर डकैती करने का आरोप लगाया गया था। बाद में छह में से तीन लोगों को दोषी नहीं पाया गया और उन्हें बरी कर दिया गया। आरोपों में स्पेसिफाई किया गया था कि मुकदमे में केवल छह व्यक्ति ही डकैती करने के लिए जिम्मेदार थे, बिना किसी अज्ञात साथी को मेंशन किए। अब चूंकि तीन अभियुक्तों को बरी कर दिया गया और केवल तीन व्यक्ति ही बचे थे जो अपराध कर सकते थे। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया, चूंकि डकैती की आवश्यकता को पूरा करने के लिए पर्याप्त व्यक्ति इस घटना में शामिल नहीं थे, क्योंकि डकैती के अपराध का गठन करने के लिए पांच या पांच से अधिक लोगों की आवश्यकता होती है। ऐसे में शेष तीन प्रतिवादियों को केवल भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ बानवे के तहत डकैती के कम आरोपों के लिए दोषी ठहराया जा सकता है, यानी कि डकैती में हल्की सजा का प्रावधान किया जा सकता है। दोस्तों, भारतीय दंड संहिता डकैती और इससे संबंधित अपराधों को बहुत गंभीरता से लेती है और इसमें शामिल लोगों के लिए गंभीर दंड का प्रावधान भी करती है। अपराध की सामूहिक प्रकृति और अक्सर इसके साथ जुड़ी हिंसा के कारण डकैती को एक गंभीर अपराध माना जाता है। IPC का उद्देश्य हत्या से जुड़े मामलों में आजीवन कारावास और यहां तक कि मौत की सजा सहित सख्त दंड निर्धारित करना है ताकि ऐसे अपराधों को रोका जा सके। डकैती और इससे संबंधित अपराधों की कानूनी परिभाषाओं और उनके परिणामों को समझकर व्यक्ति और लॉ इन्फोर्समेंट यानी कानून के शासन को बनाए रखने और सार्वजनिक सुरक्षा बनाए रखने के लिए इन दोनों को मिलकर काम करना चाहिए। दोस्तों, ये बात सबको पता है, खुद पुलिस अफसरों को भी पता है कि जनता और पुलिस के बीच की दूरी कम होगी तभी अपराध, अपराधियों और कानून व्यवस्था संबंधी समस्याओं से निजात मिल सकती है और इसके लिए जरूरी है कि पुलिस और जनता एक साथ मिलकर काम करे। हमें यह समझना होगा कि एक पुलिसकर्मी भी समाज का हिस्सा होता है, लेकिन सिर्फ वर्दी पहन लेने से वो समाज से अलग नहीं हो जाता। लेकिन इस बात को ना तो पुलिसकर्मी मानने को तैयार हैं और ना ही लोग मानने को तैयार हैं। किसी भी समाज में अपराधों का बढ़ जाना असंतुलन की स्थिति पैदा करता है, इसलिए भारत में बढ़ती अपराध दर एक बड़ी चिंता का विषय है। ऐसा नहीं है कि हमारे देश में अपराध रोकने के लिए कानून नहीं है या फिर अपराधियों को दंडित करने का प्रावधान नहीं है, बल्कि असलियत यह है कि लोगों के मन में कानून का डर खत्म हो चुका है। आप लोगों का क्या मानना है? कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिए। नमस्कार।